नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 16 अक्टूबर और मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर में आज हम पढ़ेंगे 16 अक्टूबर के करंट अफेयर। तो लेक्चर ध्यान से देखिएगा और दोस्तों जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। देखिए सबसे पहले हम डेज का रिवीजन कर लेते हैं। 1 अक्टूबर को हमने मनाया था विश्व शाकाहारी दिवस, 2 अक्टूबर को हमने मनाया था विश्व अहिंसा दिवस और गांधी जी की जयंती भी कब मनाई जाती है? 2 अक्टूबर को मनाई जाती है। और लाल बहादुर शास्त्री जी की भी जयंती कब मनाई जाती है? 2 अक्टूबर को मनाई जाती है। 4 अक्टूबर को हमने मनाया था विश्व पशु कल्याण दिवस, 5 अक्टूबर को मनाया था विश्व शिक्षक दिवस और हमारे देश में राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? 5 सितंबर को मनाया जाता है। 8 अक्टूबर को मनाया था हमने वायुसेना दिवस। ठीक है दोस्तों, 8 अक्टूबर को वायुसेना दिवस और नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? 4 दिसंबर को। और थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? 15 जनवरी को। 10 अक्टूबर को हमने मनाया था मानसिक स्वास्थ्य दिवस, 11 अक्टूबर को मनाया था अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस और हमारे देश में राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? 24 जनवरी को। 13 अक्टूबर को हमने मनाया था विश्व आपदा नियंत्रण दिवस, 14 अक्टूबर को विश्व मानक दिवस और एपीजे अब्दुल कलाम जी की जयंती पर हम विश्व छात्र दिवस मनाते हैं। तो ये कब मनाया था हमने? 15 अक्टूबर को। और देखिए दोस्तों आज है 16 अक्टूबर और 16 अक्टूबर को मनाया जाता है विश्व खाद्य दिवस यानी वर्ल्ड फूड डे। तो देखिए 16 अक्टूबर 1945 को रोम में खाद्य एवं कृषि संगठन यानी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन यानी एफ ए ओ की स्थापना की गई थी। दोस्तों बात करें हम यहाँ पर food, food and agriculture organisation of the United Nation की, तो देखिए इसकी स्थापना कब हुई थी? 16 अक्टूबर 1945 को। ठीक है, 76 साल पहले। और कहाँ पर की गई थी इसकी स्थापना? क्वेबेक कनाडा में की गई थी। ठीक है, और इसका मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों, यानी हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ये रोम इटली में है। और इसके अभी डायरेक्टर जनरल कौन है? तो यह है डोंग्यो, इसके डायरेक्टर जनरल है। इसके बाद साल उन्नीस सौ उनासी में कॉन्फ्रेंस ऑफ ए ए ओ ने वर्ल्ड फूड डे मनाने की घोषणा की थी और इसके बाद साल 1981 से हम हर साल वर्ल्ड फूड डे मना रहे हैं। और दोस्तों वर्ल्ड फूड डे मनाने का उद्देश्य क्या है? भुखमरी से पीड़ित लोगों को जागरूक करना। और दोस्तों, और दोस्तों इस वर्ष यानी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में हमारे देश भारत की रैंक कितनी रही है? देखिए इसमें रही है 116 देशों में हमारे देश की रैंक कितनी रही है? 101। ठीक है, और 2020 के ग्लोबल हंगर इंडेक्स में हमारे भारत देश की रैंक कितनी थी? चौरानवे थे, चौरानवे थी। तो इस वर्ष 101 हो गई है। तो वर्ल्ड फूड डे में 2020 की थीम क्या थी? ग्रो न्यूरिश सस्टेन टुगेदर। ठीक है, 2020 की थीम क्या थी? ग्रो न्यूरिश सस्टेन टुगेदर। और इस वर्ष वर्ल्ड फूड डे की थीम क्या है 2021 की? अवर एक्शन और our future, better production, better nutrition, a better environment and a better life. ठीक है, 2021 की थीम क्या है? Our action are our future, better production, better nutrition, a better environment and a better life. और देखिए दोस्तों, ये है हमारा Telegram Channel target CivilServices। तो इस पर डेली 20 क्वेश्चन का क्विज होता है, जिसमें 10 क्वेश्चन जो रहते हैं मध्य प्रदेश जीके से रहते हैं और जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे भी जा चुके हैं और एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट होते हैं। 5 question Madhya Pradesh daily current affairs से होते हैं और 5 क्वेश्चन नेशनल करंट अफेयर से होते हैं। तो इस टाइप से इसका रिजल्ट निकलता है दोस्तों। और देखिए, आप भी इस क्विज में पार्टिसिपेट कर सकते हो। Telegram Channel की लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हमने जो कल करंट अफेयर पढ़े थे उसका रिवीजन कर लेते हैं, उसके बाद स्टार्ट करेंगे हम आज के करंट अफेयर। तो कल के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन था, निम्न में से ग्वालियर शहर में किस टूरिस्ट सर्किट को विकसित किया जाएगा? तो ये महाराज बाड़ा, फुलबाग, बैजाताल और थीम रोड सर्किट तीनों को। तो इसका आंसर क्या हो गया था? ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, हाल ही में मध्य प्रदेश के महाधिवक्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है प्रशांत सी को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, प्रशांत सी। और यह है दोस्तों प्रशांत सी। अच्छा, हमारे मध्य प्रदेश के पहले महाधिवक्ता कौन थे? तो ये थे एम धर्माधिकारी थे। दोस्तों इसके पहले हमारे मध्य प्रदेश के महाधिवक्ता कौन थे? तो ये पुरुषेंद्र कौरव। इनको अभी हमारे मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। अभी हमारे मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश कौन है? रवि विजय कुमार मलिमथ। मध्य प्रदेश का हाईकोर्ट कहाँ पर है? तो ये जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में है और इसकी दो खंडपीठें हैं, एक ग्वालियर में है और एक इंदौर में है। तो इनकी स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों इनकी स्थापना हुई थी 1968 में। और देखिए हमारे मध्य प्रदेश के दो मुख्य न्यायाधीश, एक तो श्री प्रकाश श्रीवास्तव, तो ये अभी हाल ही में कोलकाता हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किए गए हैं। सतीश चंद्र शर्मा, तो ये अभी हाल ही में तेलंगाना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किए गए हैं, ठीक है। और दोस्तों इसके पहले हमारे मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? मोहम्मद रफीक। तो इनको किस हाईकोर्ट में मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? तो इनको हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट में मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो ये थे मोहम्मद हिदायतुल्लाह। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, मध्य प्रदेश में लाडली लक्ष्मी उत्सव का आयोजन कब किया गया? तो ये किया गया है 14 अक्टूबर को। तो इसका आंसर क्या हो गया था? ऑप्शन नंबर ए, 14 अक्टूबर। यहाँ पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इक्कीस हजार पाँच सौ पचास लाडली लक्ष्मियों को लगभग 6 करोड़ रुपए की राशि अंतरित की है। और दोस्तों लाडली लक्ष्मी योजना की शुरुआत कब की गई थी? ये 1 अप्रैल 2007 को की गई थी। और देखिए अभी हाल ही में लाडली लक्ष्मी योजना को लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 आत्मनिर्भर लाडली बनाया गया है। और दोस्तों मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने घोषणा की है कि अब हमारे मध्य प्रदेश के हर एक जिले में हर साल लाडली लक्ष्मी उत्सव आयोजित किया जाएगा। दोस्तों अभी स्टार्ट करते हैं हम आज के करंट अफेयर। तो आज के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन है हमारा, किस अकादमी द्वारा शक्ति उपासना अखिल भारतीय कवि सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो ये किया गया साहित्य अकादमी के द्वारा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, साहित्य अकादमी। अच्छा, साहित्य अकादमी के निदेशक कौन है? तो ये है श्री विकास दवे। बात करें हम यहाँ पर मराठी एकेडमी की, तो मराठी एकेडमी का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये है भोपाल में, हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी में, और इसकी स्थापना हुई थी 2010 में। अब बात करें हम पंजाबी एकेडमी की, तो इसका मुख्यालय भी भोपाल में है और इसकी स्थापना 2013 में हुई थी। और बात करें उर्दू एकेडमी की, तो उर्दू एकेडमी का मुख्यालय भी कहाँ पर है? भोपाल में है और इसकी स्थापना 1976 में हुई थी। और इसके निदेशक कौन है दोस्तों? डॉक्टर नुसरत मेहदी है। अब बात करें हम यहाँ पर साहित्य अकादमी की, तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सतासी में और इसका मुख्यालय भोपाल में है और इसके जो अभी निदेशक है वो कौन है? विकास दवे है। तो देखिए, आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर साहित्य अकादमी के द्वारा शक्ति उपासना अखिल भारतीय कवि सम्मेलन का आयोजन किया गया और अकादमी के निदेशक डॉक्टर विकास दवे ने बताया कि 14 अक्टूबर 2021 को बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर सामाजिक विज्ञान विश्वविद्यालय महू में यह कवि सम्मेलन आयोजित किया गया। ठीक है, तो याद रखिएगा बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर सामाजिक विज्ञान विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो ये महू में है। और महू किस डिस्ट्रिक्ट में आता है? तो ये इंदौर डिस्ट्रिक्ट में आता है। और राष्ट्र रक्षा और सामर्थ्यशाली भारत के निर्माण के संकल्प को व्यक्त करने वाला शक्ति उपासना कवि सम्मेलन में पर्यटन, संस्कृति और अध्यात्म मंत्री सुश्री उषा ठाकुर मुख्य अतिथि के रूप में सम्मिलित हुई। और देखिए, अखिल भारतीय काव्य कुंभ में राष्ट्रीय कवि श्री सत्यनारायण सत्तन जो कि इंदौर से है, श्री सुरेंद्र शर्मा जो कि दिल्ली से है, श्री हरिओम पवार जो कि मेरठ से है, मेरठ कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है, श्री कमलेश शर्मा मृदु सीतापुर से, श्री गजेंद्र सोलंकी दिल्ली से, श्री मुकेश मोलवा इंदौर से, प्रियंका राय बनारस से, श्री राकेश दांगी इंदौर से और श्री मुन्ना बैटरी मंदसौर की ओजस्वी काव्य प्रस्तुतियाँ हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय, दोस्तों ये कहाँ पर है? ये हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में है। ठीक है, तो इसमें किस जनजाति के भोजन जायका का शुभारंभ किया गया है? तो जायका किस जनजाति का भोजन है दोस्तों? ये भील जनजाति का भोजन है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, भील जनजाति। और देखिए दोस्तों, भील जनजाति की उप जनजातियां कौन कौन सी है? बारेला है, भिलाला है, पटेलिया है। ठीक है, याद रखिएगा भील जनजाति की उप जनजाति कौन कौन सी है? बारेला है, भिलाला है और पटेलिया है। और बात करें बैगा जनजाति की, तो बैगा जनजाति की उप जनजाति कौन कौन सी है? भिंजवार है, नरोतिया है, भरोतिया नाहर है, रमैना है और काड़मैना है। ठीक है, याद रखिएगा ये उप जनजातियां पूछी जाती है। भील जनजाति की कौन कौन सी होगी? बारेला, भिलाला और पटेलिया। और बैगा जनजाति की कौन कौन सी होगी? भिंजवार, नरोतिया, भरोतिया नाहर, रमैना, और काड़ मैना। भारिया जनजाति की उप जनजातियां कौन कौन सी है? भूमिया, भूईहार और पंडा है। ठीक है, भारिया जनजाति की उप जनजातियां कौन कौन सी है? भूमिया है, भूईहार है और पंडा है। और गोंड जनजाति की उप जनजाति कौन कौन सी है दोस्तों? प्रधान, अगरिया, ओझा, नगरची और कमार है। तो और दोस्तों मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो ये भील जनजाति है। और हमारे देश की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो ये गोंड जनजाति है। और देखिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि मध्य प्रदेश के तीन पिछड़ी जनजाति कौन सी है? तो वो भी बैगा, भील और भारिया, ये तीन जनजाति मध्य प्रदेश की पिछड़ी जनजाति है। और मध्य प्रदेश का सर्वाधिक आदिवासी जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो वो धार डिस्ट्रिक्ट है। अच्छा देखिए दोस्तों, राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ पर है? तो ये भोपाल में है। इसका नाम क्या है? इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय। ठीक है, अब बात करें यहाँ पर विश्व मानव संग्रहालय कहाँ पर है? तो ये डेनमार्क में है। ठीक है, याद रखिएगा विश्व मानव संग्रहालय कहाँ पर है? डेनमार्क में है। और इसका नाम क्या है? कोपेनहेगन संग्रहालय। और दोस्तों ये MPPSC 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है कि विश्व संग्रहालय कहाँ पर है। ठीक है, तो याद रखिएगा कोपेनहेगन संग्रहालय है और ये कहाँ पर है? डेनमार्क में है। तो देखिए इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल द्वारा संग्रहालय भ्रमण पर आने वाले दर्शकों की मांग पर भील जनजाति के पारंपरिक भोजन कार्यक्रम जायका की शुरुआत की गई है। और इस भोजन को भोपाल शहर, शहर के भोजन प्रेमी लोगों ने काफी पसंद भी किया है। और मध्य प्रदेश के भील जनजाति का पारंपरिक भोजन मक्का की रोटी, बैगन का भुर्ता, धनिया, लहसुन की चटनी, गुड़ आदि पारंपरिक व्यंजनों का स्वाद चखने का अवसर उपलब्ध है। और देखिए मक्के की रोटी का सेवन करने से हमारे शरीर को फाइबर प्राप्त होता है, जो कि पाचन संबंधी समस्याओं से राहत पाने में मदद भी करता है। और यह शरीर के कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रित करने में भी मदद करता है। साथ ही फाइबर युक्त आहार लंबे समय तक पेट भरा रखने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देश का पहला kids friendly covid vaccination centre Madhya Pradesh के किस जिले में बनाया गया है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश की संस्कारधानी जबलपुर में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, जबलपुर। तो देखिए मध्य प्रदेश के जबलपुर स्मार्ट सिटी लिमिटेड की ओर से शहर के मनमोहन नगर इलाके में देश का पहला किड्स फ्रेंडली वैक्सीनेशन सेंटर बनाया गया है। और इस सेंटर में सारी मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध है, जैसे बच्चों को खेलने के लिए कई प्रकार के झूले, माताओं के लिए आंचल कक्ष, diaper vending machine, sanitary pad machine, waiting area में बच्चों तथा अभिभावकों के लिए सिटिंग स्पेस, डॉक्टर टेबल एवं चेयर्स, वैक्सीनेशन हेतु उत्तम फर्नीचर, पेयजल एवं बच्चों को ध्यान में रखते हुए पूरे कैंपस में पेंटिंग का कार्य कराया गया है। और निगम के आयुक्त संदीप जी आर और स्मार्ट सिटी की सीईओ निधि सिंह राजपूत के प्रयासों से मनमोहन नगर में किड्स फ्रैंकली वैक्सीनेशन सेंटर का निर्माण कराया गया है। निगमयुक्त संदीप जी आर ने आशा व्यक्त की है कि शासन द्वारा जब भी बच्चों का वैक्सीनेशन प्रारंभ कराया जाएगा तब इस सेंटर के जरिए उन्हें वैक्सीन लगाई जाएगी। और दोस्तों कल का हमारा क्वेश्चन था, 1 नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश में जिलों की संख्या कितनी थी? तो देखिए हमारे मध्य प्रदेश में 1 नवंबर 1956 को जब गठन हुआ था हमारे प्रदेश का, तो यहाँ पर जिलों की संख्या थी 43 और संभागों की संख्या कितनी थी? 9। और हमारे मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? पंडित रविशंकर शुक्ल जी थे। तो देखिए दोस्तों सभी लोगों ने बहुत अच्छा आंसर किया है और आज का जो सबसे अच्छा आंसर किया है तो बबलू अनारे और शालिनी मिश्रा, ठीक है, ये दोनों ने बहुत अच्छा आंसर किया है। तो देखिए बबलू अनारे के द्वारा बताया गया है कि 1 नवंबर 1956 को हमारे मध्य प्रदेश में कितने जिले थे? तो 43 जिले थे। और देखिए दोस्तों मध्य प्रदेश में कौन सा जिला कब बना था, तो इसका एक सेपरेट लेक्चर भी बना हुआ है, आप मध्य प्रदेश में कौन सा जिला कब बना था, टारगेट CivilServices, ठीक है, तो ये वीडियो देखने के लिए मिलेगा, इसमें आपको पूरी डिटेल में जानकारी मिल जाएगी। तो देखिए 1 नवंबर 1956 को हमारे मध्य प्रदेश का जो नक्शा है वो इस टाइप से था। उस टाइम हमारे मध्य प्रदेश में 43 जिले और 9 संभाग थे। बहत्तर में भोपाल और राजनांदगांव जिले बने और कुल 45 जिले हो गए। और जो राजनांदगांव जिला है ये अभी छत्तीसगढ़ राज्य में आता है। फिर दोस्तों इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में मध्य प्रदेश में 16 नए जिले बनाए गए, तो कुल कितने जिले हो गए? 61 जिले हो गए, ठीक है। फिर दोस्तों उसके बाद 1 नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश का पुनर्गठन हुआ, ठीक है। तो अभी हमारे मध्य प्रदेश में कितने जिले थे? तो 61 जिले थे और 12 संभाग थे। तो देखिए जो छत्तीसगढ़ है तो इसको 16 डिस्ट्रिक्ट दे दिए गए और 3 संभाग दे दिए गए। तो 1 नवंबर 2000 को हमारे मध्य प्रदेश में कितने जिले बने? तो 61 में से 16 गए, 45 जिले बचे, बारह संभाग थे तो उसमें से 3 छत्तीसगढ़ को दे दिए, तो फिर हमारे मध्य प्रदेश में 9 संभाग बच गए, ठीक है। फिर दोस्तों उसके बाद 2003 में बोस समिति के तहत 3 नए जिले बनाए गए, अशोकनगर, अनूपपुर और बुरहानपुर। तो देखिए जो अशोकनगर जिला बना था वो किस जिले से अलग होकर बना था? गुना जिले से अलग होकर बना था। और जो बुरहानपुर जिला है वो खंडवा जिले से अलग होकर बना था। और जो अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट है ये शहडोल डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना था। इसके बाद दोस्तों 2008 में दो नए जिले बने, तो झाबुआ जिले से अलग होकर अलीराजपुर जिला बनाया गया और सीधी जिले से अलग होकर सिंगरौली जिला बनाया गया। तो ये रही झाबुआ जिले की लोकेशन और अलीराजपुर जिले की लोकेशन, और ये है सिंगरौली जिले की लोकेशन और सीधी जिले की लोकेशन। इसके बाद देखिए 2013 में शाजापुर से अलग होकर आगर मालवा डिस्ट्रिक्ट बनाया गया। कब बनाया गया था? 2013 में। और ये हमारे मध्य प्रदेश का इक्यावनवा जिला था। हमारे मध्य प्रदेश का 50वां जिला कौन सा था?
तो वो था सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट। तो ये भी एग्जाम में पूछा गया था कि हमारे मध्य प्रदेश का 50वां जिला जो सिंगरौली है वो किस जिले से अलग होकर बना था? तो सीधी जिले से अलग होकर बना था। अच्छा, हमारे मध्य प्रदेश का 52वां जिला कौन सा है? तो फिर ये निवाड़ी है, ठीक है। और ये किस जिले से अलग होकर बना था? टीकमगढ़ जिले से अलग होकर बना था। और कब बना था? तो ये 2018 में बना था। और क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो वो भी निवाड़ी जिला है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो वो छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट है। और ये छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट की लोकेशन। और देखिए दोस्तों, अभी मध्य प्रदेश में कुल 52 जिले हैं, तो इसमें से 4 जिले प्रस्तावित हैं। वो कौन-कौन से हैं? तो एक तो सतना से मैहर, उज्जैन से नागदा, गुना से चाचौड़ और एक देवास से बागली प्रस्तावित हैं। और दोस्तों आज के लिए आपका क्वेश्चन है, प्राचीन काल में मध्य प्रदेश की कौन सी नदी घाटी सभ्यता का केंद्र रही है? नर्मदा घाटी, सोन घाटी, महानदी घाटी या उपरोक्त सभी? तो इसका आंसर आप डिटेल में दीजिएगा। और दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much guys for watching this video.